आज 17 जनवरी 2023 बाप दादा के महावाक्य हैं। मीठे बच्चे, मीठे तुम तुम इस पाठशाला में आए हो, सेंटर में क्या करने आए हो? तुम इस पाठशाला में आए हो अपनी ऊंची तकदीर बनाने, कि तुम्हें निराकार बाप से पढ़कर राजाओं का राजा बनना है। राजयोग माना राजाओं का राजा बनना। पहला प्रश्न है, कई बच्चे हैं भाग्यशाली, बन जाते हैं दुर्भाग्यशाली, कैसे? जैसे बाबा ने कहा ना, जो बच्चे यहाँ पाठशाला में पहुँच गए, इस स्कूल में एडमिशन ले ली, उनका भाग्य तो दुनिया सबसे बढ़ गया, पर यहाँ आते भी फिर दुर्भाग्यशाली बने, ये कैसे हो सकता है? ध्यान से सुनो यहाँ की क्या हिदायत है। <clears throat> उत्तर है, वो बच्चे भाग्यशाली हैं जिन्हें कोई भी कर्म बंधन नहीं है, अर्थात कर्म बंधन मुक्त है। कर्म बंधन एक होता है कर्म भोग, बीमारियां, वो बात नहीं कर रहा। एक है कर्मों का बंधन। बंधन मीन्स आप किसी भी कारणवश यहाँ नहीं आ पाते, ऑफिस में बिजी हो, बिजनेस आपका ऐसा है, घर वाले नहीं आने देते, या आपका मूड नहीं कर पड़ता, ये कर्म बंधन है। अगर ऐसा कुछ नहीं है और आ सकते हो, तो कर्म बंधन मुक्त। तो पहला भाग्य का सारा जाग गया कि कर्म बंधन मुक्त हूं मैं, चेक करो, ठीक है, ठीक है। वो बच्चे हैं, वो बच्चे भाग्यशाली हैं जिन्हें कोई भी कर्म बंधन नहीं है, अर्थात कर्म बंधन मुक्त है, आ सकते हैं आराम से। परंतु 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 फिर भी यदि पढ़ाई में अटेंशन नहीं देते, फिर भी यदि यहाँ आकर भी पढ़ाई में ध्यान नहीं देते, यानी यहाँ आते भी बुद्धि इधर उधर भटकती रहती है, एक बाप जिससे इतना भारी प्रॉपर्टी मिलती है, वर्षा मिलता है, उसे याद नहीं करते। कहने का भाव दुनिया के लिए टाइम है, जो देने वाला असली है उसके लिए टाइम नहीं है। भाग्य विधाता एक है, उसके लिए टाइम नहीं है। तो भाग्यशाली होते भी दुर्भाग्यशाली ही कहेंगे। यहां पहुंच गए, भाग्य खिल गया, पढ़ाई अंदर जारी है, भाग्य और खिल गया। अब भाग्य के इस ज्ञान के हिसाब से चल रहे हो, भाग्य बनता जा रहा है, बनता जा रहा है, बनता जा रहा है। क्योंकि भाग्य विधाता एक ही है। वो भाग्य कैसे देता है? विधाता भी जिसके पास विधान है, विधान बताता है क्या तरीका है भाग्य बनाने का। तो मुरलियां क्या है? वो विधान है। ये विधान है मुरलियां। जब आपको विधान मिल गया, मुरलियां मिल गई, अब भी आपको मेरा भाग्य खराब है, फिर तो आप वही गाना गाते रहो, मैं जिंदगी में हरदम रोता ही रहा हूँ, रोता ही रहूँगा। दूसरा प्रश्न, श्रीमत में, श्रीमत में मुरली में <clears throat> कौन कौन से रस भरे हुए हैं? उत्तर है श्रीमत ही है जिसमें माता पिता, टीचर, गुरु सबकी डायरेक्शंस इकट्ठी है, सबकी मत इकट्ठी है। इसका मतलब श्रीमत जैसे सैकरीन है जिसमें सब रस भरे हुए हैं। सैकरीन क्या होती है? सैकरीन जिससे आइसक्रीम बनती है ना, चीनी बहुत डालनी पड़ती है। सैकरीन एसेंस है, इतनी सी डालोगे तो इतनी चीनी का काम करेगा। तो ऐसे ही बाबा की मुरली प्रॉब्लम है, एक लाइन पकड़ लो, उस पर सोचना शुरू कर दो, प्रॉब्लम ठीक हो जाती है। सैकरीन का काम करती है वो। और सैकरीन में सारे संबंधों के रस भरे हुए हैं।
एक लाइन पे चलो, उसमें बाप का जोर मिलेगा, टीचर का जोर मिलेगा, सतगुरु का जोर मिलेगा, दोस्त का भी, प्रीतम का भी, सारे जोर एक में मिल जाएंगे। इतनी बड़ी औषधि आपको मिलती है मुरली, और क्या चाहिए। गीत चला, तकदीर जगा कर आई हो। यहाँ पहुंच गए, मिस तकदीर जग गई। ओम शांति। शिव भगवान उवाच। मनुष्य जब भगवत गीता सुनाते हैं तो श्री कृष्ण का नाम लेकर सुनाते हैं, और यहाँ और यहाँ तो जो सुनाते हैं कहते हैं शिव भगवान उवाच, शिव भगवान सुना रहे हैं। <clears throat> खुद भी कह सकते हैं शिव भगवान उवाच। क्यों? क्योंकि शिव बाबा स्वयं ही बोलते हैं, दोनों इकट्ठे भी बोल सकते हैं। बच्चे तो दोनों के हैं, ब्रह्मा बाबा शिव बाबा हम दोनों के बच्चे हैं, दोनों ही उनके बच्चे हैं। तो बच्चे और बच्चियां दोनों बैठे हुए हैं। तो कहते हैं बच्चे समझते हो कि तुम्हें कौन पढ़ाते हैं, <clears throat> कौन पढ़ाते हैं? <clears throat> क्या कहेंगे? बाप दादा पढ़ाते हैं। बाप बड़े को, दादा छोटे को, यानी दादा बाप माना बाप, दादा सिंध में कहते हैं भाई को, बड़े भाई को। तो भाई को ही कहा जाता है, वो बाप भी है भाई भी है। तो बाप दादा इकट्ठा ही कहा जाता है। अब बच्चे भी जानते हैं कि हम स्टूडेंट हैं। स्कूल में स्टूडेंट बैठते ही इसलिए हैं, किस लिए? तकदीर बनाने के लिए कि हम पढ़कर फलाना इम्तिहान पास करेंगे। वो जिस्मानी इम्तिहान तो बहुत होते हैं, और यहाँ तुम बच्चों की दिल में है। क्या दिल में है? कि हमको बेहद का बाप परम पिता परमात्मा पढ़ाते हैं। कितनी बड़ी बात है नहीं? इस बाप, इस यानी ब्रह्मा को नहीं कहते हो, ये बाप नहीं है।
निराकार बाप समझाते हैं और तुम जानते हो हम बाप से राजयोग सीख राजाओं का राजा बनते हैं। अब दुनिया में राजाएं भी होते हैं और फिर राजाओं के राजाएं भी होते हैं। राजा भी है फिर भी राजाओं के राजा है जो मंदिर में है। जो राजाओं के राजाएं हैं उनको उनको राजाएं भी पूछते हैं। अब ये रिवाज भारत खंड में ही है। पतित राजाएं पावन राजाओं को पूजते हैं। तो बाप ने समझाया है, ये तो हो गया राजा, तो महाराजा किसको कहेंगे? महाराजा कहा जाता है बड़ी प्रॉपर्टी वाला, जिसमें सबसे ज़्यादा प्रॉपर्टी है वो महाराजा है। फिर राजे लोग छोटे होते हैं। आजकल तो कोई कोई राजाओं की महाराजाओं से भी प्रॉपर्टी जास्ती होती है और कोई कोई साहूकारों को राजाओं से भी जास्ती प्रॉपर्टी होती है। आज तो सिस्टम सारा खराब हो गया, पर वहाँ पर ऐसे अनलॉफुल नहीं होता, वहाँ पर सब सिस्टमेटिक होगा। महाराजा मीन्स सबसे अमीर, सेकंड नंबर में राजा, फिर साहूकार, ऐसे ऐसे चलती चेन वहाँ पर। वहाँ तो सब कुछ सिस्टमेटिकली होता है, कायदे अनुसार होगा। बड़े क्या कायदा होगा? बड़े महाराजाओं के पास बड़ी प्रॉपर्टी होगी, ज़्यादा प्रॉपर्टी होगी। तो तुम बच्चे जानते हो हमको बेहद का बाप बैठ पढ़ाते हैं, महाराजाओं को बनाने वाला वो बाप बैठ हमें पढ़ाते हैं। क्योंकि परमात्मा बिगर राजाओं का राजा, वो भी स्वर्ग का मालिक कोई बना ही नहीं सकता, क्योंकि स्वर्ग का रचयिता है ही निराकार बाप। उनका नाम भी गाते हैं हेवनली गॉड फादर। तो बाप साफ साफ समझाते हैं कि मैं तुम बच्चों को फिर से स्वराज्य, आपका अपना राज्य देकर राजाओं का राजा बनाता हूं।
और अब तुम जानते हो हम तकदीर बनाकर आए हैं। समझते हो ना, यहाँ पहुंचते क्या लगा, तकदीर बनाकर आए हैं, वो भी बेहद के बाप से राजाओं का राजा बनने। तो तो कितनी खुशी की बात है, चेहरे खिल जाने चाहिए, है ना। अंदर एक एक बात जाएगी तो चेहरा अपना आप खिल जाएगा, नहीं ऊपर से चल जाएगी तो चेहरा ऐसे था ऐसे रहेगा। ठीक है, अपना अपना चेहरा साथ साथ चेक किया करो। कितनी खुशी की बात है, बड़ा भारी इम्तिहान है, बड़ा भारी इम्तिहान है। बाबा कहते हैं श्रीमत पर चलो। इसमें मात पिता, टीचर, गुरु आदि सबकी मत इकट्ठी है, सबकी सैक्रीन बनी हुई है, सभी का रस एक में भरा हुआ है, सबका साजन एक है। पतित से पावन बनाने वाला वो बाप ठहरा। गुरु नानक ने भी <clears throat> उन्हीं की महिमा की है, तो जरूर याद उनको ही करना पड़े। पहले वो अपने पास ले जाएगा, फिर पावन दुनिया में भेज देगा। कोई भी आए तो उनको समझाना है। कोई मेरे साथ में आपको आज क्या समझाओगे कि ये है गॉडली कॉलेज, भगवान का दिया बनाया हुआ कॉलेज। भगवान वाच, भगवान खुद वाच करते हैं यहाँ पर, खुद बोलते हैं, खुद पढ़ाते हैं। भगवान वाच। और स्कूलों में तो कभी भगवान वाच नहीं कहेंगे, क्योंकि भगवान है ही निराकार ज्ञान का सागर, मनुष्य सृष्टि का बीज रूप चैतन्य। तुम बच्चों को बैठ पढ़ाते हैं, तो ये है गॉडली नॉलेज। सिर्फ मुरली को कहेंगे गॉडली नॉलेज। अब सरस्वती को गॉडेज ऑफ नॉलेज कहते ही हैं। तो जरूर गॉडली नॉलेज से, गॉडली नॉलेज से गॉड गॉडेज ही बनते होंगे, उनको गॉड गॉडेज कहा जाता है।
अब बैरिस्ट्री नॉलेज से बैरिस्टर ही बनेंगे, डॉक्टर डॉक्टर बनाएगा, इंजीनियर इंजीनियर बनाएगा। तो ये है Godly knowledge. सरस्वती ने गॉड, सरस्वती को गॉड ने नॉलेज दी है। तो जैसे सरस्वती गॉडेज ऑफ नॉलेज है, वैसे सरस्वती एक नहीं, तुम बच्चे हो, तुम भी सरस्वतियां हो। सरस्वती को बहुत बच्चे हैं ना, परंतु हर एक गॉडेज ऑफ नॉलेज कहलाए ये नहीं हो सकता। सभी कहलाया जाए कि गॉडेज ऑफ नॉलेज है, ये नहीं हो सकता। तो इस समय अपने को गॉडेज नहीं कह सकते। वहां भी तो देवी देवता ही कहेंगे, है देवी देवता, पर उनको लोगों ने कहा गॉड गॉड है, जबकि गॉड तो दिखता नहीं। गॉड का नॉलेज जिनके पास है वो कहते हैं भगवान भगवती है ये। अब क्लियर कंसेप्ट क्या है? है वो देवी देवता, उनको लोगों ने भगवान भगवती कह दिया। यानी गॉड नॉलेज बरोबर देते ही है, तो लेसन ऐसे धारण कराते ही है। ये मर्तबा देते हैं बड़ा, कितनी बड़ी पोस्ट मुझे देते हैं। बाकी देवताएं गॉड गॉडेज तो हो ही नहीं सकते। ये मात पिता तो जैसे कि गॉड गॉडेज हो जाते है ना, बाप नहीं बनते, माँ बाप नहीं बनते, माँ बाप के समान बन जाते हैं, परंतु है तो नहीं ना, उनके समान है पर वो तो नहीं है ना। तो निराकार बाप को कहेंगे गॉड फादर, इन ब्रह्मा बाबा को साकार को गॉड थोड़ा ही कहेंगे। ये बड़ी गुइया बात है, ये गॉड नहीं है, ब्रह्मा बाबा गॉड नहीं है, शिव बाबा गॉड है। अब आत्मा और परमात्मा का रूप और फिर संबंध, कितनी गुइया बातें हैं। पहली बात तो मैं आत्मा हूं, सबसे बड़ी बात। दूसरी बड़ी बात, मैं परमात्मा का बच्चा हूं, है ना, वो पर, मैं आत्मा हूं, वो परमात्मा है, और फिर सारे संबंधी मेरे उससे है। कितनी बड़ी बात है। यही खेल है, इसी में पुरुषार्थ है, इसी में मेहनत है। और बड़े बड़े बंदे भी, ज्ञान में चलते हुए बंदे भी इस बात को समझते नहीं है, चाहे ज्ञान में बहुत साल से चल रहे हैं, पर इस सच्चाई को धारण नहीं कर पाए अब तक।
जिस दिन ये सच्चाई धारण होगी, ऐसा पुरुषार्थ करने लग गया, तब सोचोगे अब ज्ञान समझ आया हमें कि मैं आत्मा हूँ, मेरा परमात्मा मेरा है और सारे संबंध मेरे उससे है। क्योंकि जब जब हम यहाँ संबंध रखेंगे किसी से, उतने उतने दुखी होते रहेंगे। जिसका एक तो राइटर था, उन्होंने कहा था कि अगर आपको कोई बहुत प्यार मिल रहा है किसी से, समझ लो ये दुख का बीज पड़ रहा है, दुख का बीज डाल रहा है ये, उसी टाइम समझ लो ये दुख का बीज पड़ना शुरू हो गया। क्यों ऐसा क्यों है? क्योंकि जब किसी से प्यार मिलना शुरू होता है तो अच्छा लगना शुरू, अच्छा लगना लगता है, तो फिर क्या होता है, उसी से चाहते बढ़ जाती है, उसे इच्छाएं बढ़ जाती है, इससे ये ऐसे ही प्यार देता रहे, मतलब ऐसे ही प्यार देता रहे, नहीं है ना। अब है तो इंसान, भरपूर तो नहीं है, हम उससे भरपूरता चाहते हैं, भरपूरता जब उससे नहीं मिलेगी वहीं से भी वो दुख का कारण बन जाएगा, चिंताओं का कारण बन जाएगा। तो इसलिए एक ही भरपूर है वो, उस हर एक को जितना चाहो दे सकता है। तो ये बात अभी समझ लो, नहीं तो बाद में आना तो पड़ेगा, लेट हो जाओगे। पहले ही समझ लो इस बात को। बाबा ने कहा ये बड़ी डीप बातें, गुहिया बातें हैं, क्योंकि आत्मा और परमात्मा का रूप और फिर संबंध, कितनी गुहिया बातें हैं, कितनी डीपनेस है इसमें। वो जिस्मानी, जिस्म के संबंधी, काका चाचा मामा, वो तो कॉमन है। ये माँ के रिश्तेदार, बाप के रिश्तेदार, भाई बहन, ये तो आम है, हर एक के लिए होते हैं। ये तो है रूहानी संबंध। समझाने की बड़ी युक्ति चाहिए। मात पिता अक्षर जब कहते ही हैं तो जरूर कोई अर्थ है ना। सारी भक्ति पर पूजा की हमने, तुम मात पिता हम बालक तेरे, तुम्हारी कृपा से सुख गने रे। तो समझ तो लो मतलब क्या है इसका। वही अक्षर अविनाशी बन जाता है, परमानेंट रिलेशन बन जाता है बाबा से। भक्ति मार्ग में भी वही अक्षर फिर चला आता है। तो तुम बच्चे जानते हो हम स्कूल में बैठे हैं और पढ़ाने वाला ज्ञान का सागर है।
इनकी आत्मा भी पढ़ती है, ब्रह्मा ब्रह्मा भी पढ़ते हैं, आत्मा भी पढ़ती है। इस आत्मा का बाप वो परमात्मा है, ब्रह्मा का बाप भी परमात्मा है, जो सभी का बाप है वही पढ़ाते हैं। बाबा समझा रहे हैं, यहाँ पढ़ाने वाले देखो पहले कौन है जो सभी का बाप है। उनको गर्भ में तो आना नहीं है, तो नॉलेज कैसे पढ़ाए, ज्ञान कैसे दे? इसलिए वो आते हैं ब्रह्मा के तन में। उन्होंने फिर उन्होंने फिर शास्त्रीवादी ने क्या किया, ब्रह्मा के बदले श्री कृष्ण का नाम डाल दिया है। गलती तो कहाँ हुई, श्री कृष्ण कहो या ब्रह्मा को, बात तो एक ही है। अब श्री कृष्ण की आत्मा सत्य बनेगी, वही आत्मा, वही शरीर लास्ट में ब्रह्मा है, तो उन्होंने वर्ड शब्दों में थोड़ा गलती कर दी। अगर वही ब्रह्मा में कह देते कंसेप्ट क्लियर होता, उन्होंने नाम ले दिया कृष्ण का। बाबा कहते ये भी ड्रामा में है, कुछ भूले हो, गलती हो, तभी तो बाप आकर इस भूल को करेक्ट करके अभूल बनाए। अब निरा प्रॉब्लम की वही निराकार है, वो निराकार को न जानने के कारण ही कंफ्यूज हो गए, मूंझ गए हैं। तो बाप समझाते हैं, मैं तुम्हारा बेहद का बाप, बेहद का वर्षा देने वाला हूं। बाबा को बोलना पड़ता है, मैं तुम्हारा बेहद का बाप, बेहद का वर्षा देने वाला हूं। लक्ष्मी नारायण स्वर्ग के मालिक कैसे बने, ये कोई भी नहीं जानते। जरूर कोई ने तो कर्म सिखाए होंगे ना, और वो भी जरूर बड़ा होगा जो इतना ऊंच पद <clears throat> प्राप्त कराया। <clears throat> प्रूफ है ना मंदिर में हमारे पास। दुनिया वाले मनुष्य तो को कुछ भी नहीं जानते, और बाप कितना प्यार से समझाते हैं। कितनी बड़ी अथॉरिटी है, ऑल माइटी अथॉरिटी, सर्वशक्तिवान है। सारी दुनिया को पतित से पावन बनाने वाला मालिक है। समझाते हैं ये बना बनाया ड्रामा है, तुमको चक्कर लगाना होता है, चक्कर तो लगाना ही पड़ेगा।
बना बनाया है। इस बनावट को जानते कोई भी नहीं। कैसे बना, कैसे बनाया, कोई नहीं जानते। ड्रामा में कैसे हम एक्टर्स हैं, ये सृष्टि चक्कर कैसे फिरता है, यानी दुख धाम से सुख धाम कौन बनाते हैं, ये तुम ही जानते हो। तुमको सुख धाम के लिए ही पढ़ाता हूं और तुम ही 21 जन्मों के लिए सदा सुखी बनते हो और कोई वहां जा ही ना सके। सुखधाम में जरूर थोड़े मनुष्य होंगे। समझाने के लिए पॉइंट्स बहुत अच्छी चाहिए। कहते तो हैं बाबा हम आपके ही हैं, कहते सारे ही है, परंतु परंतु जो कहते हैं बाबा मैं हूं ही आपकी, आपका, वो सुनो, परंतु पूरा बनने में टाइम लगता है। अब कोई का कर्म बंधन झट छूट जाता है, कोई को टाइम लगता है। कई तो ऐसे भाग्यशाली भी हैं जिनका कर्म बंधन टूटा हुआ है, परंतु प्रॉब्लम कोई नहीं क्लास में आने की उनको, परंतु पढ़ाई में अटेंशन नहीं देते। ऐसे भी हैं कि पढ़ाई में ध्यान ही नहीं देते, तो, तो जो पढ़ाई में ध्यान नहीं देते तो उनको कहा जाता है दुर्भाग्यशाली। खाली आना ही जरूरी नहीं है, पढ़ाई में ध्यान रखना जरूरी है। कहाँ ध्यान जाएगा फिर? कहाँ ध्यान जाएगा? बैठे यहाँ पर है, ध्यान कहाँ जाएगा? पुत्र में, पोत्रे में, दोत्रे में, है ना, आदि आदि में बुद्धि चली जाती है। और यहाँ तो एक को ही याद करना है और वर्षा बहुत भारी मिलता है। तुम जानते हो हम राजाओं के राजा बनते हैं। पतित राजाएं कैसे बनते हैं और पावन राजाओं के राजा कैसे बनते हैं, वो भी बाप तुमको समझाते हैं।
कि मैं स्वयं आकर राजाओं का राजा, स्वर्ग का मालिक बनाता हूँ। कैसे? इस राजयोग से। वो पतित राजाएं तो दान करने से बनते हैं। जितना दान करेगा अगले जन्म में राजा के घर बन जाए, पैदा हो जाएगा। उन्हों को भगवान कह रहे हैं मैं थोड़ा ही आकर बनाता हूँ। वो अपने पैसों के बल पे बनते हैं। वो बहुत दानी होते हैं। दान करने से राजाई कुल में जन्म लेते हैं, है ना। बाबा कहते हैं वो दान करते हैं इसलिए राजाई कुल में जमा होता है। पर मैं, बाबा भी करता है ऐसे, पैसे दे दो राजा बना देगा। मैं तो एक जन्म के लिए नहीं, 21 जन्मों के लिए तुमको सुख देता हूं। वो तो एक जन्म के लिए बनते, सो भी पतित दुखी तो रहते ही है। मैं तो आकर बच्चों को पावन बनाता हूँ। इतने सुखी कैसे होते हैं? क्योंकि इससे मैं प्योर बनाता हूँ, पावन बनाता हूँ। और दुनिया वाले क्या समझते हैं? मनुष्य समझते हैं सिर्फ गंगा स्नान करने से पावन बनते हैं। कितने धक्के खाते हैं। गंगा जमुना आदि की कितनी महिमा करते हैं। अब इसमें महिमा की तो बात ही नहीं, क्योंकि वो पानी तो वो पानी तो सागर से आता है, पानी तो सागर से आता है। ऐसे तो बहुत नदियां हैं, विलायत में भी बड़ी बड़ी नदियां खोद कर बनाती है। इसमें क्या बड़ी बात है? ज्ञान सागर और ज्ञान गंगाएं कौन है ये तो जानते ही नहीं। शक्तियों ने क्या किया जानते कुछ भी नहीं। शिव शक्ति जो है इन्होंने क्या किया कुछ नहीं जानते। तो वास्तव में ज्ञान गंगा अथवा ज्ञान सरस्वती ये जगदम्बा है। मनुष्य तो जानते ही नहीं, जैसे भील है, आदिवासी है, बिल्कुल ही बुद्धू, बेसमझ। तो बाप आकर बेसमझ को कितना समझदार बनाते हैं।
तुम बता सकते हो इनों को राजाओं का राजा किसने बनाया? मंदिर में जाके समझा सकते हो। गीता में भी है, मैं ही राजाओं का राजा बनाता हूं। मनुष्य तो ये जानते ही नहीं, हम खुद भी नहीं जानते थे। ये जो खुद बना था, ये जो खुद बना था अब नहीं है, वही नहीं जानता, वही नहीं जानता ब्रह्मा बाबा वही नहीं जानता, तो और फिर कैसे जान सकते? ब्रह्मा बाबा ही तो श्री कृष्ण बना पहला, उनको नहीं पता था तो बाकी कैसे जानेंगे? और फिर सर्वव्यापी के ज्ञान में कुछ भी है ही नहीं। योग किसके साथ लगाए, पुकारे किसको? क्योंकि खुद ही खुदा है, फिर प्रार्थना किसकी करेंगे? कितना वंडर है। बहुत भक्ति जो करते हैं उन्हीं का मान होता है। फिर भक्तमाला भी है ना, ज्ञानमाला है, रुद्रमाला, ये फिर भगतमाला, वो है निराकारी माला। तो सभी आत्माएं वहीं रहती है। उनमें भी पहला नंबर आत्मा किसकी है? <clears throat> जो नंबर वन में जाते हैं। सरस्वती की आत्मा, वह ये कहो ब्रह्मा की आत्मा नंबर वन पड़ती है। <coughs> है ये आत्मा की बात। <clears throat> भक्ति मार्ग में तो सब है जिस्मानी बातें। फलाना भगत ऐसा था, उनके शरीर का नाम ही लेंगे। और तुम जान, <clears throat> तुम मनुष्य को नहीं कहेंगे, <clears throat> हम किसी देहधारी का नाम नहीं लेंगे, <clears throat> क्योंकि तुम जानते हो ब्रह्मा की आत्मा क्या बनती है। लोग कहेंगे आपने भी देहधारी फोटो लगा रखी है, हम इनकी आत्मा की बात करते हैं, आत्मा क्या बनती है? वो आत्मा जाकर शरीर धारण करके राजाओं का राजा बनते हैं। यानी आत्मा शरीर में प्रवेश करके राज्य करती है। अभी तो राजा है ही नहीं, राज्य करती तो आत्मा है ना। मैं राजा हूं, मैं आत्मा हूं, इस शरीर का मालिक हूं। अहम आत्मा, शरीर का नाम शरीर धराए धराए फिर राज्य करेंगे। हूं तो मैं आत्मा, हर जन्म में शरीर का नाम अलग अलग धारण करके राज्य करेंगे।
सुनती तो आत्मा ही है और आत्मा ही धारण करती है। संस्कार आत्मा में रहते हैं। अब तुम जानते हो हम बाप से राजाई लेते हैं। कैसे? श्रीमत पर चलने से। कुल मिला के बात आ गई, मुरली के साथ चलोगे तो रजाई मिलेगी। अब बाप दादा दोनों मिलकर कहते हैं बच्चे, दोनों को बच्चे कहने का हक है। आत्मा को कहते हैं निराकारी बच्चे, मुझ बाप को याद करो। और कोई ये बात कह ना सके कि हे निराकारी बच्चे। बच्चे तो कोई भी कह देगा कि हे निराकारी बच्चे या हे आत्माएं, मुझ बाप को याद करो। यानी बाप ही आत्माओं से बात करते हैं। ऐसे तो नहीं कहते हैं, कहते हे परमात्मा मुझ परमात्मा को याद करो। क्या कहते हैं? हे आत्माएं मुझ बाप को याद करो। तो इस योग अग्नि से तुम्हारे विकर्म विनाश होंगे। एक ही लाइन है विकर्म विनाश करने की। बाकी गंगा स्नान से कभी कोई पाप आत्मा से पुण्य आत्मा नहीं बन सकते। गंगा स्नान करके फिर घर में आकर पाप ही करते हैं, फिर विकार हो जाएंगे, पाप ही करेंगे। तो इन विकारों के कारण ही पाप आत्मा का टाइटल मिल गया। पाप आत्मा बनते हैं, ये कोई समझते ही नहीं। तो समझने की बात थी, किसी ने समझी नहीं। तो तो वही बा, बाप समझाते हैं कि अब तुमको राहु का कड़ा ग्रहण लगा हुआ है। पहले हल्का ग्रहण होता है, द्वापर में थोड़ा शर्म होती है विकारों की, इसमें ग्रहण हल्का है राहु का। कलयुग अंत में तो हवा ही उतरा हुआ है ना, तो मुसीबत में पूरा ग्रहण लगा हुआ है राहु, इसका राहु का। अब क्या करें, ग्रहण लग गया, क्या करें? बाबा कहते अब दे दान तो छूटे ग्रहण। जौन तिल का दान नहीं, पैसों का दान नहीं, विकारों का दान दो। यानी बाबा से प्रतिज्ञा करो, बाबा अब नहीं चाहिए मुझे, छोड़ दिया मैंने, ठीक है ना। ऐसे करो तब ये ग्रह छूटेंगे। प्राप्ति बहुत भारी है, प्राप्ति बहुत भारी है। तो पुरुषार्थ भी ऐसे ही करना चाहिए ना।
बाप कहते हैं प्राप्ति क्या है? प्राप्ति क्या है विकार छोड़ने की? बाप कहते हैं मैं तुमको राजाओं का राजा बनाऊंगा, इसलिए मुझे और वर्षे को याद करो। अपने चुर और अपने चौरासी जन्मों को याद करो। बाबा ने नाम ही रखा है सुदर्शन चक्रधारी बच्चे। कौन बच्चे बाबा के? जो सारा दिन स्व का दर्शन करते रहे, मैं कौन, मेरा कौन, मुझे कहाँ जाना है, बस। तो स्वदर्शन का ज्ञान भी चाहिए ना, स्वदर्शन फैलाने के लिए ज्ञान भी चाहिए ना। तो बाप समझाते हैं ये पुरानी दुनिया खत्म होनी है। इतनी मेहनत करनी क्यों है? क्योंकि जिस दुनिया में रह रहे हो ये दुनिया नहीं रहनी है। तुमको मैं नई दुनिया में ले चलता हूँ। सन्यासी सिर्फ घर बार को भूलते हैं और तुम सारी दुनिया को भूलते, कलयुगी दुनिया को भूलते हो। ये बाप ही कहते हैं कि अशरीरी बनो। अशरीरी बनना मीन्स शरीर के सब संबंध भूल जाओ, मैं अलग आत्मा हूं, मैं तुमको नई दुनिया में ले चलता हूं। इसीलिए पुरानी दुनिया से और पुराने शरीरों से ममत्व तोड़ो। फिर फिर नई दुनिया में तुमको नया शरीर मिलेगा। अब देखो श्री कृष्ण को कहते हैं श्याम सुंदर, यानी सतयुग में वो सुंदर है, गोरा था, प्योर था। अब अंतिम जन्म में काला हो गया है। काले को क्या ना बुरा लगता ना, इसलिए इज्जत वाला नाम दे दिया, श्याम बन गया है, तो वही बात है। या यहाँ को भिखारी बन गया, तभी तो कहेंगे ना श्याम ही फिर सुंदर बनता है, फिर सुंदर से श्याम बनता है, तो नाम रख दिया है श्याम सुंदर। यानी <coughs> काला बनाते हैं पांच विकार रावण, और फिर गोरा बनाते हैं परमपिता परमात्मा। चित्र में भी दिखाया है कि मैं पुरानी दुनिया को लात मार गोरा बन रहा हूं।
गोरी आत्मा स्वर्ग की मालिक बनती है, काली आत्मा नरक की मालिक रहती, मालिक ही है। आत्मा ही, कहने का भाव क्या है, आत्मा ही गोरी और काली बनती है। तो अब बाप कहते हैं तुमको गोरा बनना है, यानी पवित्र बनना है। वो हठ योगी पवित्र बनने के लिए बहुत हठ करते हैं। वो हठ योगी पवित्र बनने के लिए बहुत हठ करते हैं, दवाइयाँ खाते हैं। फिर परंतु परंतु योग बिगर तो पवित्र बन ही ना सके। तो फिर कैसे बनेंगे? या तो सजाएं खाकर पवित्र बनना पड़े, इसलिए बाप को क्यों ना याद करे, और पांच विकारों को भी जीतना है। तो बाप कहते हैं ये काम विकार ही आदि अंत, आदि आदि मध्य अंत दुख देने वाला है। और जो विकारों को नहीं जीत सकते, वो जो विकारों को नहीं जीत सकते वो वैकुंठ के राजा थोड़ा ही बन सकते हैं। इसलिए बाप कहते हैं देखो देखो मैं तुमको कितने अच्छे कर्म सिखलाता सिखाता हूँ। बाप टीचर सतगुरु के रूप में तो क्या सिखाते कर्म, और योग बल से विक्रम विनाश कराए विकर्माजीत राजा बनाता हूँ। वास्तव में वास्तव में सतयुग के देवी देवताओं को ही कहा जाता है विकर्माजीत, जिन्होंने विकर्मों पर पूरी जीत पा ली है। वहां विकर्म तो होते ही नहीं। तो विकर्माजीत संवत, उस समय का नाम ही दे दिया उन्हें विकर्माजीत। और फिर विकर्मी संवत, जिसमें विकर्म करने शुरू हो गए। दोनों संवत समय अलग अलग है। क्यों ऐसे नाम क्यों दिया? क्योंकि एक राजा विक्रम भी होकर गया और विक्रमाजीत राजा भी हो गया है। तो हम अभी विकर्मों को जीत रहे हैं। संगम युग क्या कर रहे हैं?
विकर्मों को जीत रहे हैं। कैसे? योग बल से, ज्ञान और योग बल से। फिर द्वापर से नए सिरे से विकर्म शुरू होते हैं, तो नाम रख दिया है राजा विक्रम। अब देवताएं हैं विक्रमाजीत, अभी हम बनते हैं। फिर जब वाम मार्ग में आते हैं तो विकर्मों का खाता शुरू हो जाता है। और यहाँ, यहाँ विकर्मों का खाता <clears throat> चुकतू कर फिर हम बनते हैं विकर्माजीत। बाबा पूरा लॉ बता रहे हैं, विधान बता रहे हैं कि विधान क्या, जो समझने की बात है कि बनना तो पड़ेगा ही पड़ेगा, अभी बनना पड़ेगा, फिर कलयुग की दुनिया ही खत्म हो जाएगी। जो समझ जाएगा वो नई दुनिया में जाएगा, नहीं समझेगा वो बैठा रहेगा परमधाम में। फिर अब वहाँ कोई विकर्म होते ही नहीं, तो बच्चों को ये नशा होना चाहिए। पहले बाबा का खुशी होनी चाहिए, अब बाबा कह रहे हैं नशा होना चाहिए कि हम यहाँ ऊंच तकदीर बनाते हैं। ये है बड़े ते बड़ी तकदीर बनाने की पाठशाला। सत्संग में तकदीर बनने की तो बात ही नहीं रहती। पाठशाला में हमेशा तकदीर बनती है। और जानते हो हम ही क्या तकदीर हमारी, हम नर से नारायण, या ये कहो राजाओं का राजा बनेंगे। सबको निश्चय है ना कि राजाओं का राजा बनेंगे। बरोबर पतित राजाएं पावन राजाओं को पूछती है और मैं तुमको पावन बनाता हूँ। पति दुनिया में तो राज्य नहीं करेंगे। अच्छा अच्छा, मीठे मीठे सिक्किलधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप को नमस्ते। तो धारणा के लिए मुख्य सार है, पहला, बुद्धि में स्वदर्शन चक्र का ज्ञान रख राहु के ग्रहण से मुक्त होना है।
श्रेष्ठ कर्म और योग बल से विकर्मों का खाता चुकतू कर विकर्मा जीत बनना है। दूसरा, अपनी ऊंची तकदीर बनाने के लिए कैसे बनेगी तकदीर आपकी? कैसे बनेगी तकदीर? अच्छी तकदीर बनाने का तरीका क्या है? पढ़ाई पर पूरा पूरा ध्यान देना है। ये लाइन को अटेंशन रखना। पढ़ाई के बगैर कोई कोई काम नहीं हमारा। सबसे पहले क्लास, उसके बाद बाद में सब बातें बाद में। तो करना क्या है? वरदान। बाह्य मुक्ता के रसों की आकर्षण के बंधन से मुक्त रहने वाले जीवन मुक्त भव। बाह्य मुक्ता, बाहर देखते रहो जो रस आते हैं, ये फैसिलिटी है, ये कितना अच्छा प्यार करते हैं, ये कितना रिलेशन हमारा, ये कितना ध्यान रखते हैं हमारा, है ना, ये सब रस है जिनकी आकर्षण के बंधन में हम फंस जाते हैं, उनसे मुक्त रहना है, तब क्या कहलाएंगे? जीवन मुक्त। इसमें ऐड कर लो अंतर्मुखी बन, है ना, बाह्य मुक्ता मुक्ता के रसों की आकर्षण के बंधनों से मुक्त रहने वाले जीवन मुक्त भव। अंतर्मुख मीन्स आत्मा के गुणों में टिक जाओ बस। अंतर्मुखी सदा सुखी, बाह्यमुखी सदा दुखी। जब पता ही है बाहर के जितने भी रिलेशन बनाओगे इससे दुखी मिलना बाद में। अभी तो बड़े अच्छे लगते रस, अभी तो बड़े अच्छे रिलेशन लगते हैं, कितना केयरिंग शेयरिंग लगते हैं, ये बाद में यही आपके बंधन बन जाएंगे, यही दुख देंगे आपको। इसलिए पहले से अलर्ट हो जाओ, ठीक है। अंतर्मुखी, मैं कौन मेरा कौन, बस मुझे क्या करना है बस, ठीक है। तो अंतर्मुखी बन, बाह्य मुक्ता के रसों की आकर्षण के बंधन से मुक्त रहने वाले जीवन मुक्त भव। जीवन भी है और मुक्त भी है, बंधनों से मुक्त भी है। कितनी अच्छी स्टेज है ये, नहीं? शरीर भी है तो बंधन भी कोई नहीं है। ये है जीवन मुक्त स्टेज। अभी जीवन मुक्त स्टेज बनेगी तब जीवन मुक्ति में जाएंगे। बाबा ने कहा बाह्य मुक्ता अर्थात क्या है बाह्य मुक्ता? व्यक्ति के भाव, स्वभाव और व्यक्त भाव के वाइब्रेशंस, संकल्प, बोल और संबंध संपर्क द्वारा एक दूसरे को व्यर्थ की तरफ उकसाने वाले। कोई ऐसी बात छेड़ दो किसी को, बस लगा रहेगा सोचने भी ऐसा क्यों हुआ ऐसा क्यों हुआ। सदा किसी न किसी प्रकार के व्यर्थ चिंतन में रहने वाले, किसी के बारे में उल्टा जो ऐसा है वो ऐसी है, फालतू बात सोचते रहो, उसने ऐसे किया था उसने ऐसे किया था।
है ना? किसी न किसी प्रकार के व्यस्त चिंतन में रहने वाले। अरे आंतरिक सुख, शांति, प्रेम, आनंद, शक्ति से दूर, ये बाह्य मुक्ता के रस भी बाहर से बहुत आकर्षित करते हैं। इसलिए पहले इसको कैंची लगाओ, लोग आ जाएंगे, बैठे हो अच्छे भले, तेरे को पता उसकी बात, किसकी बात, बस कान खुल जाएंगे बस। वैसे कहेंगे मैं लेट हो रही हूँ, वो जल्दी जाना है, बस किसी की बात छेड़ दो, घंटा बैठे रहेंगे, जब तक बात पूरी खत्म नहीं होगी तब तक लेट नहीं होता फिर वो, फिर लेट नहीं होगी वो, घंटा बैठे रहेगी। ज़्यादातर बहनों के बारे में बोला जाता है, <laughs> भाई भी बहुत कम ऐसे हैं, भाई वो टाइम बिजी होते हैं, नौकरी करना होता है, बिजनेस करना होता है, मतलब फ्री होती है तब करके, तो बस तो बैठे रहेंगे। फिर जब बोलेंगे ना कि ज्ञान की बात करेंगे, अच्छी बात करेंगे, ओह मैं तो लेट होगी, मैं तो लेट होगी, <laughs> पहले लेट हो गए। <coughs> तो पहले इसको क्या अच्छी लगाओ। ये रस ही सूक्ष्म बंधन बन सफलता की मंजिल से दूर कर देते हैं। जब इन बंधनों से मुक्त बनो तब कहेंगे जीवन मुक्त। जीवन है पर कोई बंधन नहीं पाया हुआ। कहने के भाव दुनिया की बातें अंदर ना रखो। किसी ने क्या किया, उसने किया ना, तुमने ठेका ले रखा उसका भैया। जैसे तुमको ठेका दिया हुआ भगवान ने कि बेटे इसका ठेका रखो, इसका ठेका रखो। अरे जो करेगा सो पाएगा, जितना करेगा उतना पाएगा। तुम क्यों रो रहे हो भैया, तुम क्यों भैया उदास? <coughs> स्लोगन है बाबा ने बताया, जो अच्छे बुरे कर्म करने वालों के प्रभाव के बंधन से मुक्त साक्षी व रहम दिल है, वही तपस्वी है। ठीक है, त्याग तो कर दिया हमने देहभान का, फिर तपस्या भी तो है। तपस्या क्या है? कोई अच्छा करे बुरा करे, उसके प्रभाव से के बंधन ना बांधे, उसका प्रभाव उससे मुक्त रहना। कैसे? दो इलाज है, या तो उस पर रहम करना शुरू कर दो, या साक्षी डिटैच होकर ऑब्जर्व करो क्या हो रहा है क्या हो रहा है, बस उस ये है आपकी तपस्या। ओम शांति।